प्रणाम। आज के एपिसोड में हम बात करने वाले हैं चंदन ये वृक्ष के बारे में। पिछले एपिसोड में हमने रक्त चंदन ये वृक्ष के बारे में जानकारी ली थी। तो उसी फैमिली का है ये चंदन वृक्ष। चंदन इसके नाम में ही अगर आप देखेंगे तो एक आनंद है, इसीलिए उसे चंदन कहते हैं, जो हमें आनंद प्रदान करता है, जो हमें शीतलता प्रदान करता है। तो वैसे तो सभी लोगों को चंदन ये वनस्पति सिर्फ एक सुगंधित वनस्पति है, इसी तौर पे पता है, यानी उसको हम हमारे घर में हवन सामग्री हो या फिर अगरबत्ती बनानी हो या तो फिर कोई सज्जा या सजावट वाली अगर कोई वस्तु बनानी हो तो हम चंदन के वृक्ष का इस्तेमाल करते हैं, यानी फिर फर्नीचर बनाना हो, दरवाज़ा बनाना हो, तो ऐसे सब चीज़ों के लिए सिर्फ चंदन वनस्पति इस्तेमाल की जाती है, ऐसा लोगों का मानना है। लेकिन चंदन ये जो वनस्पति है वो उतनी ही औषधि भी है, यानी ये हमारे लिए एक जड़ी बूटी की तरह काम करती है। चिकित्सा में तो कई वर्षों से, कई सालों से हम इसे इस्तेमाल करते हुए आ रहे हैं, लेकिन ज़्यादातर लोग इतनी ही जानकारी रखते हैं कि चंदन ये वृक्ष तिलक लगाने के लिए, पूजा पाठ में और बाकी जो हमारी सजावट की जो वस्तुएं हम बनाते हैं, फर्नीचर वगैरह, उसके लिए हम इस्तेमाल करते हैं। तो चंदन ये वनस्पति पाई कहाँ जाती है? तो ज़्यादातर ये कर्नाटक यानी साउथ की तरफ इसके ज़्यादातर वृक्ष देखने को मिलते हैं। आजकल उत्तर प्रदेश, हर जगह अलग-अलग प्रदेशों में हम लगाने की शुरुआत तो की है लोगों ने चंदन का वृक्ष, अच्छे से उसका लोग ख्याल भी रख रहे हैं और चंदन ये वृक्ष की बढ़ोतरी भी हो रही है। वैसे तो ये चंदन काफ़ी महंगा होने की वजह से इसकी तस्करी भी होती है, तो काफ़ी उसे अच्छे से संभालना पड़ता है चंदन ये वृक्ष। ज़्यादातर ये आठ से बारह मीटर की ऊंचाई तक जाने वाला ये वृक्ष है। इसकी आयु भी काफ़ी लंबी होती है, लेकिन ये सुगंधित तब होता है जब ये बारह साल से ऊपर का वृक्ष हो, तब इसमें सुगंध पाया जाता है। यानी सुगंधित वनस्पति में भी सुगंध पाने के लिए उसे भी कुछ आयु हमें देनी पड़ती है। तो ऐसी ये सदापर्णीय वृक्ष, इसकी अगर आप पत्तियां देखेंगे तो काफ़ी नुकीली होती है, नीचे की तरफ मुड़ी हुई होती है, थोड़ी सी गोलाकार होती है। इसके तने आप देखेंगे तो झुके हुए होते हैं, लेकिन काफ़ी ऊंचाई तक जाने वाला ये वृक्ष है। इसकी छाल देखेंगे तो भूरे काले रंग की होती है, काफ़ी दरार युक्त भी होती है।
अगर इसका गाभा देखेंगे, यानी अंदर की जो इसकी परत है, यानी वृक्ष अंदर से देखेंगे तो थोड़े से पीले रंग का दिखता है। जब हम इसे घिसते हैं तो उसमें से पीले रंग का द्रव्य निकलता है। द्रव्य यानी जब हम उसे घिसते हैं तो उसका जो लेप बनता है वो पीले रंग का होता है। तो ऐसा ये चंदन का वृक्ष आजकल हर जगह देखने को मिल रहा है। कुछ लोग लगाने की शुरुआत कर रहे हैं, खेती कर रहे हैं लोग चंदन के वृक्षों की, क्योंकि लोगों को पता चला है अभी कि आर्थिक तौर पे भी चंदन हमें बहुत ही फायदेमंद है। तो ये वृक्ष हमें औषधि के रूप में हम इसका इस्तेमाल कैसे कर सकते हैं? तो अगर आपकी प्रकृति गर्म है तो इसकी वजह से आपके मुंह पे पिंपल्स आना, मुहासे आना, ऐसे सब चीज़ें देखने को मिलती है। तो ऐसे में अगर हम चंदन का लेप लगाते हैं हमारे चेहरे पे तो उससे ये मुहासे कम होने लगते हैं। दूसरा इसका इस्तेमाल हम कर सकते हैं कि कुछ-कुछ लोगों को काफ़ी पसीना आता है, तो काफ़ी पसीने की बदबू भी आती है। तो कुछ लोग इस चीज़ को लेके काफ़ी परेशान रहते हैं कि कहीं मेरे पसीने की बदबू ज़्यादा आएगी तो लोग मुझसे भाग तो नहीं जाएंगे या लोगों को कैसा लगेगा। तो हम ज़्यादातर परफ्यूम्स मारते रहते हैं या फिर डिओड्रेंट का यूज़ करते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं वो हानिकारक है हमारे शरीर के लिए। तो ऐसे में अगर चंदन आपको मिलता है, उसका तना मिलता है या फिर चंदन की लकड़ी मिलती है, उसे घर पे लेके आइए, गुलाब जल लीजिए और गुलाब जल में उसे अच्छे से घिस कर जो लेप बनेगा उसे अपने शरीर पे लगाएं, यानी पसीने में से जो भी बदबू आने लगी है वो धीरे धीरे कम हो जाएगी। कुछ लोगों को हिचकी बहुत आती है, कुछ खाते हैं तो भी हिचकी आती है, कुछ नहीं खाते हैं तो भी हिचकी आती है। तो ऐसे में अगर ये चंदन का जो चूर्ण है उसको हम दूध में मिला के अगर उसकी दो चार बूंदे भी नाक में डालते हैं तो उससे हमारी हिचकी कम हो जाती है। दूसरा इसका इस्तेमाल है एसिडिटी। काफ़ी लोगों को खान पान बदलने की वजह से या फिर कभी-कभी कुछ लोग लेट खाना खाते हैं तो ऐसे में पेट में गड़बड़ हो जाती है, एसिडिटी हो जाती है। उसकी वजह से होता यह है कि हमें हृदय में दर्द होता है, आँखों में जलन होती है, पेट में कभी-कभी दर्द होने लगता है, कुछ लोगों को नाभि में भी दर्द होता है। तो ऐसे समय अगर चंदन का चूर्ण लेते हैं और उसको नारियल के तेल में मिक्स करके अगर हम नाभि के ऊपर लगाते हैं तो नाभि का जो दर्द है वो भी कम हो जाता है, एसिडिटी कम हो जाती है। या तो फिर आप अपनी पूरे छाती पे अगर वो लेप लगाते हैं चंदन के चूर्ण का तो उससे भी आपको राहत मिलती है। कुछ लोगों को बार-बार छींकें आती हैं, महिलाओं को भी अगर आपने देखा होगा कि ज़्यादातर पानी में काम करते हैं तो उनको काफ़ी छींकें आती हैं, पुरुष वर्ग को भी आती है। तो ऐसे में अगर हम धनिए की जो पत्ती होती है उसे और ये जो चंदन का चूर्ण है उसको मिला के अगर हम सूंघते हैं तो उससे छींक भी कम हो जाती है।
कुछ लोगों को आँखों की बीमारी होती है, आँखों में जलन होना या तो फिर आँखें दर्द होना। कभी कभी हम ज़्यादातर कंप्यूटर्स पे काम करते हैं, लैपटॉप पे काम करते हैं, तो ऐसे समय हमारे चश्मे का नंबर बढ़ जाता है या तो फिर जलन होती रहती है। जब हम सोने जाते हैं तो ऐसा लगता है कि आंखें बंद ही ना करें, इतना दर्द हो रहा है। तो ऐसे में भी अगर आप चंदन का चूर्ण है उसको दूध में या तो फिर गुलाब जल में अच्छे से आंखों के आसपास लगाते हैं तो उससे भी दाह कम हो जाएगा, जलन कम होगी और दर्द भी कम हो जाएगा। तो ऐसे ये काफ़ी चीज़ों के लिए हम ये चंदन का चूर्ण इस्तेमाल कर ही सकते हैं। तो चंदन का तेल भी निकाला जाता है। काफ़ी चंदन की लकड़ियों को एकत्रित करके उसमें से तेल निकाला जाता है, जो अरोमा थेरेपी के लिए ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल होता है। अगर आप कहीं मसाज करवाने जाते हैं तो उसमें काफ़ी ऐसे सुगंधित ऑयल का इस्तेमाल होता है, जहाँ जिसमें चंदन का भी एक समावेश किया जाता है, जिससे मन काफ़ी शांत होता है। अगर उस तेल का हम शरीर के ऊपर मसाज करते हैं तो शरीर को भी ठंडक मिलती है। जो पित्त विकार वाले लोग हैं, जो जिनको ज़्यादातर रक्त पित्त है, तो ऐसे में चंदन के तेल की अगर मालिश करते हैं तो उससे भी आपको काफ़ी राहत मिलती है। तो कभी-कभी कुछ लोगों को नाक में से खून आना या तो फिर गुदा में से खून आना, योनि मार्ग में से खून आना, ऐसे काफ़ी लोगों को परेशानियां रहती है। तो ऐसे समय अगर आप चावल का जो धुला हुआ पानी है उसमें चंदन का चूर्ण डाल के उसे अच्छे से उबाल के वो पानी पीते हैं तो उससे भी दाह कम हो जाएगी। या तो फिर अगर आप उसे अच्छे से नारियल के तेल में उसका लेप बना के अगर उस जगह पे भी लगाते हैं तो उससे भी धीरे-धीरे आपको राहत मिलने लगती है। नाक में से अगर आपके खून आ रहा है तो ऐसे में आप दो चार बूंदे नारियल के तेल और चंदन के चूर्ण की डालते हैं तो उससे भी आपके नाक में से जो खून आ रहा है वो भी कम हो जाएगा, दाह कम हो जाएगी और धीरे-धीरे आपको राहत मिलेगी। तो ऐसे काफ़ी चीज़ों के लिए ये चंदन का जो चूर्ण है वो हम इस्तेमाल करते हैं। कुछ महिलाओं को हमेशा शरीर में दाह रहती है या तो फिर उन्हें लगता है कि काफ़ी मुझे गर्मी हो रही है, या तो फिर कुछ लोग महिलाओं को ल्यूकोर्मिया का भी तकलीफ़ रहती है, तो ऐसे में भी आप चंदन के चूर्ण का इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे ये चंदन का चूर्ण है वैसे इसकी जो तने की छाल है उसे भी अगर आप घिसते हैं और उसका तेल या तो फिर उसका जो लेप निकलता है, अगर हम उसको पानी में घोलते हैं या तो फिर गुलाब जल में घोलते हैं तो फिर गाय के दूध में अगर आप उसे घोलते हैं तो उससे लेप बनेगा और फिर वो लेप को अगर आप आपके पूरे शरीर पे लगाते हैं तो ज़्यादातर महिलाओं को उसका फ़ायदा होता है, जिन्हें जलन होती है, जिन्हें ज़्यादा ऐसा लगता है कि मेरी स्किन कुछ ड्राई होने लगी है, मॉइस्चर नहीं मिल रहा है, तो ऐसे में आप चंदन का इस्तेमाल कीजिए तो आपकी सेहत भी अच्छी रहेगी, आपकी त्वचा भी अच्छी रहेगी। त्वचा के लिए तो ये बहुत ही जड़ी बूटी है चंदन। अगर आप चंदन का लेप लगाते हैं अपने चेहरे पे तो धीरे-धीरे आपकी त्वचा निखरेगी, एक अलग चमक देखने को मिलेगी। और शरीर पे अगर आप इसका लेप लगाते हैं तो इतना सुगंध रहेगा कि अगर आपके आसपास के लोग भी आपको बोलेंगे कि अरे तुम क्या लगाते हो कि तुम्हारे तुम यहाँ हमारे आसपास से कहीं से गुजरती हो तो बहुत ही सुंदर सी महक आती है, तो लोग भी आपको पूछेंगे कि आप क्या इस्तेमाल कर रहे हैं। तो ऐसे ये चंदन का चूर्ण जो काफ़ी शीतलता प्रदान करता है, हमें आनंद देने वाला ये वृक्ष है। आप भी अपने घरों में ये वृक्ष लगा सकते हैं। अगर आप खेती करते हैं तो खेती में यानी खेतों में भी आप ये वृक्ष लगाएं तो आर्थिक तौर पे भी आपको इससे काफ़ी मदद होगी। तो ऐसा ये चंदन का वृक्ष है। कैसे आप इसको इस्तेमाल करते हैं वो आप पे निर्भर है, लेकिन जैसे मैंने बोला है वैसे अच्छे से इसे इस्तेमाल कीजिए। त्वचा के रोगों के लिए ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल होता है। कोई अच्छा चिकित्सक अगर आपके आसपास कहीं है या फिर आपके फैमिली में है तो उससे भी आप अच्छे से जानकारी ले सकते हैं। कोई भी चीज़ इस्तेमाल करने से पहले अच्छे चिकित्सक की सलाह ज़रूर लीजिएगा। तो ये चंदन का वृक्ष आपको पता चल गया है। अगर कहीं आपको देखने को नहीं मिल रहा है तो हमारे आश्रम में आइए। हमने अभी बहुत ही सुंदर ऐसे चंदन के वृक्ष लगाए हैं हमारे आश्रम में, आप यहाँ पे भी आके देख सकते हैं। तो मिलते हैं अगले एपिसोड में ऐसे ही एक वृक्ष के साथ। तब तक हमारे साथ बने रहिए। हमारे जो अलग अलग विषयों पे हमने वीडियोस बनाए हैं उसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि और भी लोग इसके बारे में जानकारी ले सके। तब तक के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। धन्यवाद।